शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों।
तो दोस्तों, आज दिनांक 5 जुलाई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के जानदार जबरदस्त जिंदाबाद लाजवाब 5 जुलाई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू जी की 125वीं जयंती 4 जुलाई 2022 को मनाई गई। तो दोस्तों, अल्लूरी सीताराम राजू यह एक स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने 22 अगस्त 1922 में चिंतापल्ली पुलिस स्टेशन पर 300 से ज़्यादा अधिक क्रांतिकारियों के साथ हमला किया था और हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आंध्र प्रदेश में इनकी 300 फीट की कांस्य प्रतिमा का अनावरण भी किया है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू जी की 125वीं जयंती 4 जुलाई 2022 को मनाई गई दोस्तों। और दोस्तों, 4 जुलाई को ही स्वामी विवेकानंद जी की पुण्यतिथि भी होती है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू जी की 125वीं जयंती 4 जुलाई 2022 को मनाई गई दोस्तों। और दोस्तों, 1 जुलाई को अपन ने क्या मनाए? तीन दिवस मनाए, national doctors day, GST day, chartered account day. और 2 जुलाई को world sports journalist day, international cooperation day यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस और वर्ल्ड यूएफओ डे के रूप में 2 जुलाई को मनाया गया। और 3 जुलाई को international plastic bag free day के रूप में भी मनाया गया। तो दोस्तों, हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू जी की 125वीं जयंती 4 जुलाई 2022 को मनाई गई दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में कार्लोस सैंज जी ने ब्रिटिश F1 grand prix 2022 का खिताब जीता। तो फरारी के ड्राइवर कार्लोस सैंज जी ने ब्रिटिश F1 grand prix 2022 का खिताब जीता। यह उनके करियर की पहली जीत थी। तो पहली बार कोई F1 race जीती है दोस्तों कार्लोस सैंज जी ने, जो कि फरारी के ड्राइवर है दोस्तों। तो दोस्तों, 2022 में जो हुई जितनी भी F1 races है उनकी आप सभी को जानकारी दे देता हूँ। तो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022 को चार्ल्स लेक्लर्क जी ने जीता, सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2022 को मैक्स वर्स्टैपन जी ने जीता जो कि रेडबुल के ड्राइवर है। और दोस्तों, ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 2022 को चार्ल्स लेक्लर्क जी ने जीता, एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स 2022 को मैक्स वर्स्टैपन ने ही जीता और मायामी ग्रैंड प्रिक्स 2022 को मैक्स वर्स्टैपन ने ही जीता और स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स 2022 को भी मैक्स वर्स्टैपन जी ने ही जीता और मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2022 को सर्गियो पेरेज जी ने जीता, कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स को मैक्स वर्स्टैपन जी ने जीता और अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स को भी मैक्स वर्स्टैपन जी ने ही जीता है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में फरारी के ड्राइवर कार्लोस सैंज जी ने ब्रिटिश F1 grand prix 2022 का खिताब जीता दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में नाइट फ्रैंक द्वारा जारी एशिया पैसिफिक सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2021 में बेंगलुरु भारतीय शहर टॉप पे है। तो दोस्तों, इस इंडेक्स में अर्बनाइजेशन यानी कि शहरीकरण, कार्बन इमिशन, क्लाइमेट रिस्क के बेसिस पर रैंकिंग दी जाती है। इस इंडेक्स में टॉप 20 में चार भारतीय शहर है, बेंगलुरु, हैदराबाद, मुंबई और दिल्ली। यह चार भारतीय शहर इस इंडेक्स में टॉप 20 पे है। और इस इंडेक्स में दुनिया में सिंगापुर टॉप पे है, सेकंड नंबर पे सिडनी है, तीसरे नंबर पे वेलिंगटन है और चौदहवें नंबर पे बेंगलुरु है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में जारी नाइट फ्रैंक की रिपोर्ट के अनुसार एशिया पैसिफिक सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2021।
इसमें भारत में बंगलुरु शहर टॉप पे है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं तो हाल ही में नीरज चोपड़ा जी ने 89.94 मीटर भाला फेंक कर जेवलियन थ्रो में नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया। तो स्टॉकहोम के डायमंड लीग में आयोजित नीरज चोपड़ा जी ने स्टॉकहोम में डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा जी ने 89.94 मीटर भाला फेंक कर जेवलियन थ्रो में अपना नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया और उन्होंने इस कंपटीशन में सिल्वर मेडल जीता दोस्तों। और दोस्तों स्टॉकहोम डायमंड लीग में पहली बार मेडल जीता है नीरज चोपड़ा ने। इस लीग में एंडरसन पीटरसन ने 90.31 मीटर दूर भाला फेंक कर गोल्ड मेडल जीता। और दोस्तों हाल ही में फिनलैंड के पावो नुर्मी गेम्स 2022 में 89.30 मीटर भाला फेंक कर सिल्वर मेडल जीता था नीरज चोपड़ा जी ने। और टोक्यो ओलंपिक 2020 में 87.58 मीटर भाला फेंक कर गोल्ड मेडल जीता था दोस्तों नीरज चोपड़ा जी ने। और हाल ही में खेलों में उत्कृष्टता के लिए उनको परम विशिष्ट सेवा पदक से भी सम्मानित किया गया था। पद्मश्री 2022 भी मिला था दोस्तों नीरज चोपड़ा जी। और दोस्तों अभी नवदीप सिंह गिल जी ने गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नामक पुस्तक भी लिखी थी दोस्तों नीरज चोपड़ा जी की जीवनी पर। और टाटा एआईजी और गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुने गए थे नीरज चोपड़ा जी। तो दोस्तों हाल ही में स्टॉकहोम के डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा जी ने 89.94 मीटर भाला फेंक कर जैवलिन थ्रो में अपना नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया दोस्तों। इसी हफ्ते में इन्होंने पहली बार में 89.30 मीटर भाला फेंक कर एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया था और उस नेशनल रिकॉर्ड को भी अभी इन्होंने तोड़ दिया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं तो हाल ही में भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई यानी कि floating solar energy project Ramagundam Telangana में स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों India's largest floating solar power project अभी रामागुंडम तेलंगाना में स्थापित किया जाएगा। तो 1 जुलाई 2022 को 100 मेगावाट का भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सोलर एनर्जी परियोजना का रामागुंडम तेलंगाना में स्थापित किया जाएगा। तो एनटीपीसी यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ने अभी रामागुंडम तेलंगाना में India's largest floating solar power project का उद्घाटन किया गया। और दोस्तों सोलर के बारे में आप सभी को कुछ जानकारी दे देता हूँ। तो दोस्तों हाल ही में भारत का पहला portable solar rooftop Gujarat Gandhinagar में स्थापित किया गया। चाइना देश 2028 तक स्पेस में सोलर प्रोजेक्ट स्थापित करेगा। और दोस्तों सूर्या नूतन नामक इंडोर सोलर कुकटॉप को आईओसीएल यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने शुरू किया गया था। और कोणार्क सन टेम्पल जो कि उड़ीसा में स्थित है अभी 100% सोलर एनर्जी से चलने वाला मंदिर बन गया था दोस्तों वह। तो दोस्तों हाल ही में भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सोलर एनर्जी परियोजना रामागुंडम तेलंगाना में स्थापित किया जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब सीना शेट्टी जी ने जीत लिया। तो कर्नाटक की सीना शेट्टी जी ने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता। तो 21 वर्षीय सीना शेट्टी जी ने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जीत लिया। तो मुंबई में VLCC Femina Miss India 2022 के ग्रैंड फाइनल का आयोजन किया गया था। उसी में 21 वर्षीय कर्नाटक की सीना शेट्टी जी ने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता। यह इसका अट्ठावनवा एडिशन था। और इस कंपटीशन में सेकंड नंबर पे राजस्थान की रूबल शेखावत जी और थर्ड नंबर पे यूपी की शिनाका चौहान जी थी दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में 21 वर्षीय कर्नाटक की रहने वाली सीना शेट्टी जी ने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जीत लिया दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में मिसेस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब सरगम कौशल जी ने जीता, सत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2022 का खिताब हरनाथ संधू जी ने जीता और सत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब कैरोलिना बिलावस्का जी ने जीता। तो दोस्तों, हाल ही में मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब सीना शेट्टी जी ने जीत लिया, जो कि कर्नाटक की रहने वाली 21 वर्षीय महिला है दोस्तों, लड़की है। नेक्स्ट पे चलते हैं तो हाल ही में नाटो समिट 2022 का आयोजन मैड्रिड स्पेन में किया गया। तो दोस्तों 28 जून से लेकर 30 जून 2022 के बीच में नाटो समिट 2022 का आयोजन मैड्रिड स्पेन में किया गया। तो बत्तीसवां एडिशन था दोस्तों नाटो समिट 2022, जिसका आयोजन स्पेन के शहर मैड्रिड में किया गया और इसकी अध्यक्षता नाटो के डायरेक्टर जनरल जेंस स्टोल्टनबर्ग जी ने की। और दोस्तों, इनका कार्यकाल अभी एक साल के लिए बढ़ा दिया गया था as a president of NATO दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में नाटो साइबर सिक्योरिटी में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश साउथ कोरिया बन गया। और हाल ही में अभी कोल्ड रिस्पॉन्स 2022 का आयोजन नाटो द्वारा नॉर्वे में किया गया था। नेपच्यून स्ट्राइक नामक एक्सरसाइज का आयोजन भूमध्य सागर यानी कि मेडिटेरियन सी में किया गया था। लॉक्ड शील्ड नामक साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज भी किया गया था और वो एस्टोनिया में आयोजित किया गया था। उस कंपटीशन को फिनलैंड ने जीत लिया दोस्तों, यानी कि वो टॉप पे रहा। तो दोस्तों, बात अभी नाटो की है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 1949 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम में है, जिसके अध्यक्ष है डायरेक्टर जनरल जेंस स्टोल्टनबर्ग दोस्तों। और नाटो में करंटली 30 मेंबर कंट्रीज़ है। तो दोस्तों, हाल ही में नाटो समिट 2022 का आयोजन स्पेन के शहर मैड्रिड में किया गया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में मुंबई में fifth global film tourism conference का आयोजन किया गया। तो दोस्तों, हमारे अल्पसंख्यक minister, minorities minister Mukhtar Abbas Naqvi ji ने मुंबई में पाँचवें ग्लोबल फिल्म टूरिज्म कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन किया, जिसका पांचवा एडिशन था दोस्तों। और फिल्म को टूरिज्म में प्रमोट करने के लिए अभी यह कॉन्फ्रेंस का आयोजन मिनिस्टर मुख्तार अब्बास नकवी जी ने उद्घाटित किया, जिसकी थीम क्या थी दोस्तों? तो unveiling the power of cinematic power दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में मुंबई में पांचवें ग्लोबल फिल्म टूरिज्म कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में autonomous flying wing technology demonstrator की पहली फ्लाइट का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने कर लिया। तो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने ऑटोनॉमस फ्लाइंग विंग टेक्नोलॉजी यानी कि automatic flying wing technology demonstrator की पहली फ्लाइट का सफल परीक्षण 1 जुलाई 2022 को आ, दोस्तों कर लिया। और यह बिना पायलट का फाइटर एयरक्राफ्ट है, जिसको चित्रदुर्ग कर्नाटक में autonomous flying wing technology demonstrator की पहली फ्लाइट का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया दोस्तों। और दोस्तों, अभी अभ्यास नामक हीट यानी कि दोस्तों हाई एक्सपेंडेबल एरियल टारगेट का सफल परीक्षण चंदीपुर उड़ीसा में किया गया था दोस्तों बाय डीआरडीओ। बात अभी डीआरडीओ की है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 1958 में हुई थी, जिसमें नासा की भी स्थापना 1958 को ही हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, जिसके अध्यक्ष करंटली जी सतीश रेड्डी जी हैं। तो दोस्तों हाल ही में autonomous flying wing technology demonstrator की पहली फ्लाइट का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने चित्रदुर्ग कर्नाटक में किया गया। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में एचसीएल टेक्नोलॉजी को Microsoft partner of the year award 2022 से सम्मानित किया गया। तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट हर साल टेक्नोलॉजी के बेसिस पर कस्टमर सेटिस्फैक्शन और इनोवेशन के लिए यह Microsoft partner of the year award 2022 से सम्मानित करती है और 2022 को एचसीएल टेक्नोलॉजी को यह पुरस्कार दिया गया। एचसीएल टेक्नोलॉजी की बात है दोस्तों, हिंदुस्तान कंप्यूटर्स लिमिटेड, जिसकी स्थापना 1991 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर नोएडा में है, जिसके अध्यक्ष सी विजय कुमार जी है। तो दोस्तों हाल ही में एचसीएल टेक्नोलॉजी को Microsoft partner of the year award 2022 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में भारतीय सेना ने जोधपुर राजस्थान में सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया गया। तो सीमा और तटीय सुरक्षा के बारे में जानकारी एवं जागरूकता फैलाने के लिए भारतीय सेना ने जोधपुर राजस्थान में सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया गया। और दो जोधपुर राजस्थान से याद आया, अभी जोधपुर राजस्थान में ही ओमान देश के साथ ईस्टर्न ब्रिज 2022 का आयोजन किया गया था। तो दोस्तों हाल ही में भारतीय सेना ने जोधपुर राजस्थान में सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में एक नया स्पाईवेयर हर्मिट मार्केट में आया है। तो स्पाईवेयर क्या होता है? स्पाई प्लस सॉफ्टवेयर, इसका मतलब स्पाईवेयर होता है। स्पाई आप सभी को पता ही होगा, स्पाई यानी कि जासूस और सॉफ्टवेयर यानी कि सॉफ्टवेयर, वो तो आप सभी को पता ही है। तो दोस्तों स्पाईवेयर यह यानी कि जासूस, वह जासूस जो लोगों के सीक्रेट जानकारी को चुराता है यानी कि जानता है। तो दोस्तों ऐसा सॉफ्टवेयर जो लोगों की सीक्रेट चुराता है इसी को अभी स्पाईवेयर कहते हैं, जो कि एक नया स्पाईवेयर आया है हर्मिट नामक। पहले हाल ही में अभी पेगासस नामक एक स्पाईवेयर आया था, उसके बारे में आपको जानकारी होगी ही। अभी इसी तरह से वह पेगासस से भी काफ़ी खतरनाक है यह हर्मिट दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में एक नया स्पाईवेयर हर्मिट आया है दोस्तों। तो दोस्तों यह थे पाँच जुलाई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो दोस्तों हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू जी की 125वीं जयंती 4 जुलाई 2022 को मनाई गई। हाल ही में कार्लोस सैंज यानी कि फरारी के ड्राइवर कार्लोस सैंज जी ने British F one formula one grand prix 2022 का खिताब जीता। और हाल ही में नाइट फ्रैंक द्वारा जारी एशिया पैसिफिक सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2021 में बेंगलुरु भारतीय शहरों में टॉप पे है और दुनिया में सिंगापुर टॉप पे है, दूसरे नंबर पे सिडनी, तीसरे नंबर पे वेलिंगटन है दोस्तों, और चौदहवें नंबर पे बेंगलुरु है जो कि भारतीय शहरों में टॉप पे है। और टॉप ट्वेंटी में भारतीय चार शहर है, बेंगलुरु, हैदराबाद, मुंबई और दिल्ली।
और दोस्तों, हाल ही में स्टॉकहोम में डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा जी ने 89.94 मीटर भाला फेंक कर जेवलिन थ्रो में एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया। हाल ही में भारत की सबसे बड़ी तैरती solar energy project Ramagundam Telangana में स्थापित किया जाएगा, एनटीपीसी द्वारा नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन द्वारा। और हाल ही में मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब कर्नाटक की 21 वर्षीय शीना शेट्टी जी ने जीत लिया। हाल ही में नाटो समिट 2022 का आयोजन स्पेन के शहर मैड्रिड में किया गया। हाल ही में मुंबई में पाँचवें ग्लोबल फिल्म टूरिज्म कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन हमारे माइनॉरिटी मिनिस्टर मुख्तार अब्बास नकवी जी ने किया। हाल ही में autonomous flying wing technology demonstrator की पहली फ्लाइट का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया गया, जो कि कर्नाटक के चित्रदुर्ग में किया गया। हाल ही में एचसीएल टेक्नोलॉजी को Microsoft partner of the year award 2022 से सम्मानित किया गया। हाल ही में भारतीय सेना ने जोधपुर राजस्थान में सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया गया। हाल ही में एक नया स्पाईवेयर हर्मिट आया है दोस्तों। तो दोस्तों, यह थे पाँच जुलाई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair classes, उनकी रिवीजन क्लासेस और जनरल नॉलेज क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे Telegram channel को फॉलो कीजिए दोस्तों। Link is in the description box below. This is Guru भाई साइनिंग ऑफ। जय शंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।